हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू फूट्स फिटनेस आजे आपड़े बनव इश्यू आथा वगर नी एकदम सरस जाड़ीदार अने पोची रूजेवी इंस्टन्ट इडली अहिया तमे जोई शको छो किटली मस्त आपड़ी सौफ्ट इडली तयार थाई छे आई इडली साथे खावानी मजे आवे एवो एकदम नवीरीते टेस्टी संबर बनवीश्यू अने साथे नाडियर नी चटनी पन तयार करीश्यू तो चालो फक्त 30 सज मिनीट मा इंस्टन्ट इडली संबर अने चटनी नी रेसिपी ने शरू करिए रेसिपी गमे तो वेडिय पोची रूजेवी आथा वगर्नी इंस्टन्ट इडली बनाव माटे अहिया में एक प्रवोली तो छे अहिया आपड़े सूजी रवो एडली के जे मुट्टा दाणावालो रवो होई एले वानो छे एना थी आपड़ी इडली एकदम सरस बने छे पन जो गर्मा सूजी होई अने जीनो रवो होई तो तमे एना थी पन इडली बनावी शको छो हवे एकदम सरस सौफ्ट अने पोची इडली बनावा माटे अपड़े जिटलो रवो लिदो इडलू जहिया सेच खाट्टू दही लेशु अने साथे अपड़े एक टीस्पून जिटलू अत्वास स्वात प्रमाणे मिठ हुँ मेरी देशु हवे आ इडली ने एकदम सरस स्ट्रेंथ वाड़ी अने सुपर सौफ्ट बनावा माटे जियारे इडली नू बैटर बनावी त्यारे जिमा बैय मोटी चमची जिटलू तेलू मेरी देशु अने बद्ती वस्तूने सारे रिते मिक बनाव गिये तो संब्भार बनावा माटे अहिया में वन्थड कप जिटली तुवेर नी दालली देशु तुवेर नी दाल माँ पाणी उमेरी देशु अने दाल ने एकदम सारे रिते दोही लेशु तो सरस दाल दोवाई जाई एटले दालमा आपणे ये थोडु गरम पा पाणी काडी लिदू छे तो हवे आ दाल ने आपड़े कू करमा लई लेशु अने संभर माटे दाल ने बाफी लेशु तरी ते बती दाल उमेरिया पची हवे आ स्टेज पर आपड़ामा डौड कप जेटलू पाणी उमेरि देशु तो अहीं आपड़े एकदम सरस गड़े एटले के एकदम मैश थी जाई एवी आपड़े सोफ्ट दाल बाफी ने तैयार करवानी छे तो डौड कप जेटलू पाणी उमेरि देशु अने हवे आपड़े दाल बफाया पची दाल नो कलर एकदम सरस आवे एना माटे वन फोर्ट टीस्पून जेटलो हलदर पाउडर अने दाल एकदम सरस फटा-फट बफाय जाई एना माटे दाल ने बाफता समयेज आपड़ामा अड़धी टीस्पून जेटलू अत्वा स्वात प्रमाणे मिठ हो मेरी देशु अवे बत्ती वस्तुने सारी रिते मिक्स करी लईए अने कोकरन नो ढाकान बन करी मिडियोम ग मसाला पेस्ट बनावीशु तो संभर माटे नी मसाला पेस्ट बनाव अमाटे कड़ाई मा एक टेबल स्पून जेटलू तेल गरम करवा माटे मुखि देशु तो आपड़ू तेल गरम थाई एटला पड़ामा एक टेबल स्पून जेटली चणानी दाल अने एक टेबल स्प तो स्लो गेसनी फ्लीम पर आपड़े दालनो हलको कलर चेंज ताई औने मेथी दानानो पण कलर बदलाई त्यां सुथी आने थवा देशो गेसनी फ्लीम अपड़े स्लो मेडियो मज राखवानी छे अने थोड़ो कलर बदलाई एटले हवे आमा आपड़े एक टीबर स्पुन जीतला अखा धाना उमेरी देशो त्यार बाद आपड़े एक टीश्पुन जीतलू जीरू उमेरी देशो तमे आ रीते मसाला पेस्ट बनावी और संभर बनावशो तो क्यारे संभर मसाला नो उप्योग ने करो और हम्मेशा आज रीते संभर बनावशो तो हवे इंगे आपड़े त्रोण मिडियम साइज ना नाना के मोटा तमे तीखाश तमारे जीतली जोवे ए रीते सुकालाल मर्चा उमेरी देवाना पात्ती 6 नंग जिटला अपड़े मिठालिमडाना पानो मेरी यश्וע dawn पात्ती 6 नंग जिटला मरीना दाणा मेरी सलो गैसनी फलीमपर मसालाने सारीरीते कुख करीले यश्וע हलको मसालानो कलरबद लाई इतला माल पात्ती 6 लसन लसन ना खाता होय तो सकिक पन करी शकाय एक नानो टुकड आमली नो उमेरी शु जेनाती सम्बार्नो स्वाद एक दमसरस लाख से औने साथे एक मेडियम साइस नी डुंगली ले शु तो डुंगली ने आडिते मोटा-मोटा टुकडामा में कापी ने लिती छे हवे बद तीज वस्तुने स्लो गैस नी फ्लीम पर एक आद मिनिट माटे थवा देशु एक आद मिनिट जेवी आपड़ी डुंगली थाई एटला आपडामा एक टेबल स्पुन जेटलू नालियर नू खमणो मेरी देशु नालियर नू खमणो मेरी आपछी गैस ने फ्लीम ठांडो थाई गयो छे तो हवे बत्ताज मसाला ने मिक्षर जार मालाई लेशु अपड़े आ मसाला ने पीस वानों छे एकदम ईजीली एकदम सरस्मूध मसालो आपड़ो पीसाई ने तैयार थाई जशे अने आ मसाला पेस्ती संबार आपड़ो एकदम टेस्टी बन से तो हवे आपड़े एकदम सारी रिते बत्ती वस्तुने पीसी लिदी छे अने इन्या तमे जोई शकोच अपड़ी एकदम स्मूध मसाला पेस्त तैयार थाई गई छे तो तैयार करेली आ मसाला पेस्त ने आपड़े थोड़ी वार माटे साइट पर राखे देशु अने हवे आ कड़ाई मां मसाला पेस्त बनावी एमाज आपड़े संभार बनावी लेशु तो संभार बनाव माटे आपड़े फरी पेंड मां एक टिबल स्पुन्जेटलू तेल गरम करवा माटे मुखी देशु तेल आपड़ू एकदम सारुए उगरम थाई एटले एक अडदनी दालू मेरी देशु एक सुक्कु लाल माच्चु और थोड़ा मिठाली मड़ा ना पानू मेरी देए औने राई एकदम सारी रिते फूटे तिया सुधी आने ठवा देशु तो आपड़ी राई फूटे तिया सुधी मां हो तमने जणावी दव अहीं में थोड़ वेजेटेवल्स लेदा छे तो वेजेटेवल्स ती बहुँ सारोय वो अपड़ा समपार्नों टेस्ट आउसे तो यह वेजेटेवल्स में थोड़ू रिंगण, दूदी, फणसी, गाजर औने एक सरगवानी सेंगली देशु तो हवे आपड़ी राई एकदम सारी रिते क्र अलक कीएवी एकाद मिनिट जेवी थवा देशु तो यह आपड़े वेजेटेवल्स ने ओवर कूक नथी करवाना, एटले हलक को एवो आपड़ी डूंगली नो कलर बदलाई, एटले तरत अज आपड़ा आमा जेब वेजेटेवल्स लिधा छे एन उमेरी देशु वेजेटेवल्स ने वगार साथे एकदम सारी रिते मिक्स करी लेशु औने तेल साथे वेजेटेवल्स ने 2-3 मिनिट माटे सातली लेशु जेती आपड़े जेशाग पाजी छे एकदम फटाफट कूक थेई जाई अने आपड़ों समभाद एकदम जल्दी बने तो एक दम सारा एवा फटाफट वेजेटिबल्स ना भागनूज आपणा इया मिठ हुँ मेरी देशु अने आपड़े अड़धा कप जेटलू पाणियू मेरी देशू, हवे आने पर धाकन लगावी देशू, अने आ शाक पाजी ने स्लो गैस नी फ्लिम पर पांच मिनिट माटे थवा देशू तो यह तमें जोई शको चो पांच मिनिट जेटलो समय थई गयो छे, में वच्चे एक वार खोली अने वेजेटेबल्स ने मिक्स करीली दाहता, तो हवे इन्या पांच मिनिट पची तमें जो आपड़ा जे वेजेटेबल्स चे, इस इत्ते टका जिवा बफाई गया छे, हज अपड़ी पेस्ट आपड़े संभार्न मां उमेरी देशु, आ मसाला पेस्ट ने तमें एक वार्ब नवी फ्रीजर मां 15-20 दिवस्चुदी स्टोर पण करी शको चो, मसाला पेस्ट नी साथे आपड़े एक मेडियम साइज नू टमेटों उमेरी देशु, अने बद्ती वस तुने सारे रेते मिक्स करी लेशु, तो रेते आपड़े बद्धू सरस मिक्स तई जाई, एटले हवे आमा पाणी उमेरी देशु, तो आपड़े एक थी डौड कप जेटलू पाणी उमेरी देशु, तो यह में हलकु एवु गरम पाणी लिदू छे, जे नाती आपड़ पेस्ट छे, एनो कलर सेच पन बदलाई नहीं, अने आपड़ो समभार एकदम फटाफट बनी जाई, तो पाणी मा एक बोईला वे तिया सुथी मा अहिया तमे जो कुकर मा सरस दाल बफाई गई, एटले कुकर नो प्रेशर मेनी जाते पूरू थवा दीतु, अने हवे आप पड़े आमा एक थी डोड कप जेटलू पाणी उमेरी देशु, अथ्वा जरूरी यत्र माणे तमारे पाणी उमेरवानू छे, तो अईया में अत्यारे नोर्मल पाणी जलीतु छे, रूम टेंपरेचर वाडू, अने आरी ते में एक कप पाणी उमेरी सारी रिते मिक्स कर लही है, तो अपड़े जें मसाला पेस्ट पनावी, एमा आपड़े बद्धा मसाला उमेरी दीता चे, तो आस्टेज पर आपड़े कोईज मसाला नत्ती उमेरवाना, आर इत्ते सरस आपड़े दारने उमेरी सारी रिते मिक्स करी दीती चे, हावे संभार नोर्म टेस सो अपड़े देशो, अने बत्ती वस्तुने सारी रिते मिक्स करी, पाँच मिनिट माटे संभार ने उकाड़े लेशो, तो हवे या पाँच मिनिट जेटलो समय थाई गयो छे, औने तमे जो आपड़े संभार उकड़े ने एकदम पोफेक्त तैयार थाई गयो छे, परने ठाकी थोड़ी वार माटे साइट पर राखे देशु। हवे आपड़े आ इदली अने संभार साथे खावा माटे एक दम टेस्टी नालियर नी चट्नी बनावीशु। तो एना माटे मिक्षर जार्मा एक कप जेटलू नालियर नू खम हंड लेशु। साथे आपड़े ब्याथी त्रण टिखा लीला मर्चा लेशु। एक नानो टुकड आमली नो लेशु। जेनाती आ चट्नी नी फ्लेवर एक दम सरसावसे अने साथे एक टीस पुझेटलू अत्वास वाद प्रमाने मिठों मेरी देशु। हवे आपड़े थ्री फोर्थ कप जेटलू एटले के एक कप करता थोड़ू ओछु। पाणिव मेरी बद्धू सारी रीते पीसी लेशु। बद्धू सरस पीसाई जाई एटले चट्टीनी पेस्ट ने एक मिक्सिंग बोल मा काड़ी लेशु। अने हवे आ चट्नी पर आपड़े एक वघार करीशु। चट्नी पर वघार करवा माटे आपड़े आरीतना वघार यामा एक टीबल स्पूंजितलू तेल गरम करवा माटे मुखी देशु। તો તેલ ગરમ થાય એટલે પેલે પેલ્લા આપડ્યામાં એક ટેબલ સ્પૂજેટલી અડદની દાળો મેરીશું અડદની સારી રીતે વગારને મીક્સ કરી તરતચ તયાર થઈલા વગારને આપણે ચટની પર રેડી દેશું અને એક દમ બેલ્કુલ તયાર છે તો આપણે ચટની અને સંભારબણ આવ્યા ત્યા સુધીમાં આપણો જે રવો છે એક દમ સરાસ બસ્તુને સારેરેતે મિક્સ કરીલેશું તો બદ્દુ આરીતે સરસ મિક્સ થઈ જાઈ એટલે આપણે ઇન્સ્ટેં સફેદ બને છે અને બુવત સરસ સોફ્ટ તયાર થાઈ છે તો ઇનો ઉમેરી ઇનો ને સારે રીતે મિક્સ કરી દેશું તો ઇનો ઉમેર્ય પછી આપડે બેટ્રને વતારે સમઈર રેસ્ટ ના થી આપાનો તરતજ આપડાને ઇડલી મોલ્ડ મોલ્ડ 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 માં ટ્રાંશ્ફર કરિસું તો બેટર ને એડલી મોલ્ડ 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 તેલ્ दिग्रिस करीती दी छे तो हवे आपड़े इदली ना बत्ता खानामा बैटरूमेरी देशू तरी ते आपड़े थोड़ी थोड़ी जग्या राखेशू जेथी आपड़ी इदली फुली ने एकदम पॉफेक्टिवी तयार थाई तो यमें स्टीमर नी प्लेट तयार करी दिदी छे अने स्टीमर मा पण आरीते पाणी एकदम सरस उकड़े छे पाणी उकड़े 25 तमारे इदली नी प्लेट राखवानी जेथी इदली फुली ने एकदम सरस तयार थाई तो इडली नी प्लेटराखी ठाकी अने 15 मिनिट माटे इडली ने स्टीम करी ले शुँ 12 थी 15 मिनिट जेटलो समय थशे अने तमे जो 12 मिनिट पछी आपड़ी इडली एकदम पफेक्ट एवी तैयार थाई गई छे आरिते इडली ने हाथी चेक करिये तो तमे जो उस्टाइच पण हाथ माँ चौटती नाथी अन्या रिते टूदपिक उमेरिये तो तमे जो एकदम सरस आपड़ी टूदपिक क्लीन निकले छे मतलब आपड़ी इडली पफेक्ट स्टिम थाई गई छे तो आईडली ने 10 एक मिनिट माटे ठंडी थावा देए गरम गरम इडली ने क्यारे अन्मोल्ड नी करवानी थोड़ी इडली ठंडी थाई पछी अन्मोल्ड करसो तो बुवत सरस तमारी इडली तैयार थाशे तो यह 10 एक मिनिट पछी आपड़ी इडली एक दम सरस ठंडी थाई गई छे तो आरी ते चाको नीमद थी इडली ने आपड़े काड़ी लेशू अन्य हवे तमे जो किटली मस्त एक दम जाड़ी दार अन्य सौफ्ट एवी आपड़ी इडली तैयार थाई छे तमे आरी ते एडली इडली ने में संबार अने चट्नी साथे सव करी दी दी छे तमे आरी ते जो क्यारे इडली संबार अने चट्नी ना मनाव्या होई तो रेसिपी ने चरू ड्राई कर जो रेसिपी गमी होई तुप विडियो ने लाइकन शेर करवानू बिलकल नहां बुलता फरी मलेसू एक नवी रेसिपी साथे त्या सुधी थैंक्स फर वाचिंग